नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के दैनिक जागरण में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण है तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलेंगी। आप सभी जानते हैं कि दिल्ली आपका केंद्र शासित प्रदेश है और इसलिए आप देखते हैं कि दिल्ली सरकार में और केंद्र सरकार में हमेशा तनातनी चलती रहती है शक्तियों को लेकर। और दिल्ली में अगर आप लोग देखें तो नई दिल्ली इसकी राजधानी है। विधानसभा में सत्तर सीटें, राज्यसभा में तीन सीटें, लोकसभा में सात सीटें आपको देखने को मिलेंगी। अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, बी के सक्सेना यहाँ के उपराज्यपाल हैं। और अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय भी सुनाया था कि दिल्ली में अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए कौन जिम्मेदार होगा, किसके पास शक्तियां होगी, यहाँ की दिल्ली सरकार के पास। लेकिन आप देखेंगे कि केंद्र सरकार को ये अच्छा नहीं लगा सुप्रीम कोर्ट का निर्णय, और उसने क्या कर दिया, केंद्र सरकार ने जारी कर दिया अध्यादेश। आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अनुच्छेद 123 यानी कि 123 के तहत, आर्टिकल 123 के तहत अध्यादेश जारी करने की शक्ति किसके पास है? रा, राष्ट्रपति के पास। और आप बताइए कि राज्यपाल के पास किस आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी करने की शक्ति है? जब आप देखिए संसद की कार्यवाही ना चल रही हो उस समय अगर आप देखिए कोई कानून की जरूरत है तो अध्यादेश ला दिया जाता है, बाद में इसे पास करवाना होता है लोकसभा और राज्यसभा से। लेकिन आप देखिए ये अध्यादेश कानून के तरह ही आप देखेंगे जिस तरह से आपकी कानून की प्रक्रिया है ना, उतना ही शक्तिशाली होता है। और इसके लिए गठित की national capital civil service authority, मुख्यमंत्री होंगे इसके चेयरमैन। आम आदमी पार्टी ने बताया सुप्रीम कोर्ट के साथ धोखा। और अब वास्तविक में क्या होता है कि देखिए चुने हुए मुख्यमंत्री के पास वास्तविक शक्तियां होती हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पांच साल में उसे जनता के बीच जाना होता है, जवाबदेह भी होता है जनता के प्रति। उपराज्यपाल आप देखते हैं कि जनता के प्रति जवाबदेह नहीं होता है, उसकी नियुक्ति होती है। तो वही चल रहा है शक्तियों को बंटवारे को लेकर आप देखेंगे दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार में तनातनी। प्रचलन से बाहर होंगे 2000 के नोट और आरबीआई ने जारी की अधिसूचना 23 मई से 30 सितंबर तक जमा करने या फिर बदलने की मिली है सहूलियत। और ग्राहक बैंक खाते में 2000 नोट के रूप में कितनी भी राशि जमा कर, कर सकेंगे। और खाता नहीं होने पर एक बार में 20,000 रुपए की बदलने की मिलेगी सुविधा। और केंद्रीय बैंक ने कहा है कि क्लीन नोट पॉलिसी के तहत वापस लिए 2000 के नोट और 2000 रुपए के नोटों को बैंक खाते में जमा करने या बदलने के लिए किसी भी प्रकार के अपने ग्राहक को जान जानो यानी केवाईसी या फिर अन्य नियमों का पालन करने की आवश्यकता नहीं होगी। और ग्रामीण इलाकों के ग्राहक बैंकिंग प्रतिनिधि के जरिए एक दिन में सिर्फ 4000 रुपये के बराबर की राशि बदल बदल सकेंगे। अब 500 रुपये का नोट ही सबसे बड़ा नोट होगा।
और आप देखेंगे बैंकों को ग्राहकों को दो हज़ार रुपये के नोट नहीं देने का दिया गया निर्देश। और बैंकों को बुजुर्गों और पेंशन भोगियों को आसानी से नोट बदलने की सहूलियत देनी होगी। अगर कोई बैंक शाखा नोट नहीं बदलती तो ग्राहक बैंक मुख्यालय आरबीआई की, की शिकायत सेवा केंद्र पर भी शिकायत कर सकता है। और आप देखिए दो हज़ार रुपये के नवासी प्रतिशत नोट मार्च 2017 से पहले जारी हुए थे। आरबीआई ने 2018-19 में 2000 रुपये के नए नोट की पेंटिंग बंद कर दी थी और कथित तौर पर काले धन के रूप में जमाखोरों, खोरी और मनी लॉन्ड्रिंग में इस्तेमाल के कारण 2000 रुपये के नोट वापस लिए जा रहे हैं। और 30 सितंबर के बाद 2000 के नोटों की वैधता को लेकर स्थिति साफ नहीं है अभी। और अर्थव्यवस्था पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ये सोमनाथन कह रहे हैं, वित्त सचिव है। और आपने देखा होगा 2016 में नोटबंदी हुई थी, जिसमें आप देखिए 500 और 1000 रुपए के नोट बंद कर दिए थे। तो ये आरबीआई की बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है, जिसे आप लोग बैंकों का बैंक भी कहते हैं, हमारी केंद्रीय बैंक है। और आपको मालूम होना चाहिए 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे कि, कि 1900 जो आरबीआई एक्ट है ना 1934, उसी के तहत इसकी स्थापना की गई थी। चलिए, आनंद मोहन की रिहाई के मूल रिकॉर्ड पेश करे बिहार सरकार। ये आपने देखा होगा कि एक IAS अधिकारी की हत्या के किसने जी किसनैया की हत्याकांड में उम्र कैद की सजा काट रहे थे बाहुबली पूर्व सांसद हैं आनंद मोहन, उनकी समय पूर्व रिहाई कर दी गई ना बिहार, बिहार में, तो उसी को लेकर बात हो रही है। उनकी पत्नी सुप्रीम कोर्ट गई हुई थी। और सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सर्वोच्च अदालत है हमारी, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र 65 साल रखी गई है, ये आप लोग याद रखिएगा। एससी एसटी एक्ट मामले के आरोप पत्र में दो में हो अपशब्दों का जिक्र। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी एससी एक्ट एसटी एक्ट के प्रावधानों के तहत किसी भी मुकदमा चलाने से पहले आरोप पत्र में उन शब्दों का उल्लेख वांछनीय है जो आरोपित ने लोगों के समक्ष कहे हैं, कहे हो। या आप देखिए इस एक्ट के तहत अगर किसी पर आप देखिए एफआईआर होती है तो गैर जमानती है ये, ठीक है। ज्ञानवापी परिसर में शिवलिंग की वैज्ञानिक जांच टली, ये आप देखिए बनारस की बात हो रही है। और आप देखेंगे कि ज्ञानवापी मस्जिद परिसर में सर्वे के दौरान मिले शिवलिंग के वैज्ञानिक परीक्षण और कार्बन डेटिंग के आदेश का क्रियान्वयन सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को अगली तारीख तक टाल दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश मस्जिद कमेटी की कार्बन डेटिंग का विरोध करने वाली याचिका पर दिया है। देखिए ऐसा माना जाता है कि बनारस में शिव भगवान के मंदिर को तोड़कर एक ज्ञानवापी मस्जिद का निर्माण किया गया था, तो उसी की बात हो रही है।
केंद्रीय गृह राज्य मंत्री टेनी को बरी करने का फैसला बरकरार। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आप देखिए लखनऊ खंडपीठ की जो लखीमपुर में सन 2000 में हुए प्रभात गुप्ता हत्याकांड में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी को बड़ी राहत मिल चुकी है। ठीक है, तो उन्हीं की यूक्रेन यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की से मिलेंगे मोदी साहब हमारे। अब आप देखिए G seven PM Narendra Modi शुक्रवार को शाम जापान की हिरोशिमा शहर पहुंच गए हैं और पीएम शनिवार को वहां जी सेवन देशों के सम्मेलन में हिस्सा लेंगे और क्वाड देशों की बैठक में भी हिस्सा लेंगे। पीएम यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की के साथ द्विपक्षीय बैठक भी करेंगे। अगर आप लोग जापान देखें तो ये हमारा प्यारा भारत है, यहाँ आप देखेंगे जापान आपको देखने को मिलेगा। और जी सेवन की अगर हम लोग बात करें तो इसके बारे में ग्रुप ऑफ सेवन के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। 1975 में इसकी स्थापना हुई थी और इसमें आप देखेंगे कि आपको कौन-कौन देश देखने को मिलेगा, Canada, France, Germany, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, संयुक्त राज्य अमेरिका। एक अंतर सरकारी राष्ट्रीय राजनीतिक मंच है ये, आप लोग याद रखिए। इसकी बैठक होनी है ना तो वहीं मिलेंगे। और ये यूक्रेन है, ये रूस है, ये हमारा प्यारा भारत भी है। यूक्रेन रूस में लंबे समय से युद्ध भी चल रहा है, ये भी देख रहे होंगे। सिद्धारमैया शिवकुमार ने हाईकमान से कैबिनेट गठन पर चर्चा की है। एक कर्नाटक में आप देखिए सिद्धारमैया मुख्यमंत्री बन रहे हैं और डी के शिवकुमार उप मुख्यमंत्री बन रहे हैं। हिंडनबर्ग रिपोर्ट मामले में अदानी के साथ सेबी को भी मिली राहत और सुप्रीम कोर्ट की विशेषज्ञ समिति ने शीर्ष अदालत में पेश की अपनी अंतरिम रिपोर्ट और समिति ने यह मानने से इनकार किया है कि सेबी ने दायित्वों का निर्वहन नहीं किया है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने से पहले ही अडानी की कंपनियों के शेयर मूल्यों को प्रभावित किए जाने के सबूत हैं। ये आप देखिए अभी अमेरिकी शॉर्ट सेलिंग कंपनी हिंडनबर्ग ने जो रिपोर्ट जारी की थी ना, और जिसके कारण आप देखिए अडानी पर कई तरह के आरोप भी लगे थे और इनके शेयर बाजार, इनके शेयरों में बड़े धड़ाले से आप देखिए गिरावट भी देखी गई थी, तो उसी की जांच की बात हो रही थी। चलिए ये भी आप लोग याद रखिएगा। निकोबार व अंडमान सागर में पहुंचा मानसून। ये आप देखिए दक्षिण पश्चिम मानसून की बात हो रही है और आप सभी जानते हैं कि दक्षिण पश्चिम मानसून ने दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी में भी ले ली बढ़त और सबसे ज्यादा आप देखते हैं दक्षिण पश्चिम मानसून से ही हमारे देश में सबसे ज्यादा वर्षा भी होती है। देश का रक्षा उत्पादन पहली बार एक लाख करोड़ रुपए के पार पहुंचा है। आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत किए जा रहे प्रयास ला रहे हैं रंग और पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष में रक्षा उत्पादन में बारह प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। ये आप देखेंगे कितना एक लाख छह हजार आठ सौ करोड़ रुपए रहा है वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में रक्षा उत्पादन और दो सौ प्रतिशत की वृद्धि हुई है पिछले सात आठ वर्षों में उद्योगों को किए गए रक्षा लाइसेंसों में और 25 अरब डॉलर एक दशमलव पचहत्तर लाख करोड़ रुपए का रक्षा उत्पादन का लक्ष्य रखा है मंत्रालय ने वित्त वर्ष 2024-25 में। और आप देखते हैं हमारे रक्षा मंत्री साहब भी कई बार कह चुके हैं कि आत्मनिर्भर की बात करते हैं।
और प्रधानमंत्री भी करते रहते हैं। ये आपकी खबर है राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ी हुई है। और वही आप देख रहे हैं दिल्ली सरकार केंद्र के बीच आप देख रहे हैं टकराव। दिल्ली सरकार में आप देखते हैं उनके मंत्री धरना प्रदर्शन दे रहे हैं। दो हफ्ते में नियुक्ति को हो डीईआरसी का चेयरमैन। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के से विचार विमर्श करने की आवश्यकता नहीं है। और दोहराया एलजी को मंत्रिपरिषद की सलाह और सहायता के आधार पर करना होगा काम। भी देख देखिए, पिता की खराब जीवन शैली बन रही बच्चों में आंखों आंख के कैंसर का कारण। एम्स के अध्ययन के अनुसार धूम्रपान, तंबाकू व शराब के सेवन और मानसिक तनाव से स्पर्म डीएनए होता है खराब, और यह बच्चों में आंखों के आंख के कैंसर जैसे जेनेटिक बीमारी का कारण भी बन रहा है। तो ये आप देखिए पिता के कारण बच्चों को भुगतना पड़ रहा है, तो उसी की बात हो रही है। मणिपुर और जम्मू कश्मीर में सीयूटी सीयूईटी की तारीख आगे बढ़ी। उनतीस से मणिपुर और छब्बीस से जम्मू कश्मीर में होगी परीक्षाएं। दोनों राज्यों के परीक्षार्थियों को सेंटर बदलने का भी विकल्प दिया जा रहा है। चलिए ये आप देखिए कि जो सत्र 2023-24 के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी और डीम्ड यूनिवर्सिटी के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में प्रवेश के लिए जो परीक्षा होनी है ना, उसी की बात हो रही है। हमारे होम मिनिस्टर शाह अमित शाह ने आतंकवाद और कट्टरपन कट्टरता जैसे मुद्दों की समीक्षा की है और शाह ने विजन दो हज़ार सैंतालीस के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अधिकारियों से रोड मैप तैयार करने को भी कहा है। और उन्होंने कहा है कि 25 साल का रोड मैप निश्चित रूप से भारत को दुनिया के दुनिया में अव्वल बनाने में सफल होगा। दो जजों की नियुक्ति के साथ सुप्रीम कोर्ट में जजों की के सभी चौंतीस पद भरे गए हैं। और सीजीआई ने प्रशांत कुमार मिश्रा और के वी विश्वनाथन को सुप्रीम कोर्ट के जज की शपथ दिलाई है। वकील सीधे जज बनने वाले जस्टिस विश्वनाथ अगस्त 2030 में अंठावनवें सीजीआई बनेंगे। ये देखिए, ये आप देख लीजिए, राजनीति की खबरें हैं, देख लिया करेगा, दिलचस्पी है राजनीति में तो। किसानों को साधने मध्य प्रदेश आएंगे मोदी, फसल बीमा के तीन हजार करोड़ रुपए वितरित भी करेंगे। आपको मालूम है कि मध्य प्रदेश में भी क्या है, चुनाव है, इसी साल चुनाव है अंतिम में, तो उसी की बात हो रही है, ठीक है। ये पहलवानों ने कहा मांग पूरी नहीं हुई तो जंतर मंतर से बाहर ले जा सकते हैं धरना। ये आप देखिए जहां भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर आरोप लगे हैं ना, तो उसी को लेकर सब बात हो रही है, ठीक है।
श्रीनगर की जी ट्वेंटी बैठक के लिए चीन, तुर्की को छोड़कर सभी सदस्य देशों ने कराया रजिस्ट्रेशन। और ये आप देखिए, जम्मू कश्मीर से तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटाने के बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो हिस्सों में बांट दिया गया इसे। दोनों केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन आप देखिए जम्मू कश्मीर में दिल्ली की तरह विधानसभा भी आपको देखने को मिलेगी। तो श्रीनगर में आप देखते हैं ये बैठक हो रही है। और जी ट्वेंटी की बात करें तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में इसकी स्थापना हुई थी। वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाना इसका उद्देश्य है। और बीस सदस्य में देखें तो अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, दक्षिण कोरिया, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, टर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपीय संघ आपको देखने को मिलेगी। भारतीय संस्कृति के संवर्धन व भारत को परम वैभव दिलाने का संकल्प लें स्वयंसेवक, ये मोहन भागवत कह रहे हैं, आरएसएस के प्रमुख हैं। और आरएसएस की बात करते हैं तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की बात हो रही है। सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ पच्चीस में इसकी स्थापना हुई थी। नागपुर में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये संगठन हिंदू राष्ट्र हिंदुत्व की बात करता है। इसके फाउंडर केशव बलिराम हेडगेवार थे, इसके फाउंडर आरएसएस के। सौ घंटे में एक सौ बारह दशमलव पाँच किलोमीटर सिंगल लेन सड़क का निर्माण हुआ है और सौ घंटे में पचहत्तर किलोमीटर सिंगल लेन सड़क निर्माण का था विश्व रिकॉर्ड। और गाजियाबाद अलीगढ़ हाईवे पर बना रिकॉर्ड, गडकरी ने दी बधाई। और आप देखिए अगर सबसे अच्छे काम की बात करें हमारे, तो आप सभी जानते हैं किसकी बात होती है, नितिन गडकरी साहब की बात होती है। हर पार्टी के नेता आप देखिए उनकी तारीफ करते हैं, वो अपना बड़ा ईमानदारी से कार्य अपना कर्तव्य निभाते हैं, काम करते हैं। ये आप देखेंगे अभिषेक बनर्जी को सीबीआई का नोटिस आज हाजिर होने का निर्देश दिया गया है। जो पश्चिम बंगाल में भर्ती घोटाला हुआ है ना, उसी के संदर्भ में बात हो रही है। और सीबीआई की बात करें तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है। और आप देखेंगे इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये आप देखिए ईडी ने चीनी शिक्षा कंपनी के आठ दशमलव छब्बीस करोड़ रुपए जब्त किए हैं। ये ओडा क्लास के नाम से कंपनी देती है ना ऑनलाइन शिक्षा, उसी की बात हो रही है।
प्रोजेक्ट 75 पनडुब्बी वाक्सीर का परीक्षण शुरू हुआ है। 2024 की शुरुआत में नौसेना के बेड़े में शामिल किए जाने की उम्मीद है इसे। और कलवरी वर्ग की 5 पनडुब्बी नौसेना में हो चुकी है शामिल। तो आप देखेंगे कि नौसेना में भी हमें क्या करना होता है, अपनी शक्ति बढ़ानी होती है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर पड़ोसी पाकिस्तान हो, चाइना हो, तो ये कहीं से भी आप देखते हैं हमला कर देते हैं। एलओसी पर वादी, पहाड़ और नदी को निहार को निहारने संग कीजिए ट्रैकिंग। ये आप देखिए जम्मू कश्मीर की बात हो रही है। एलओसी यानी कि आप देखिए जो पाकिस्तान कब्जा किए हुए ना, उसके बीच और हमारे जो भारत हमारा है जो हिस्सा है उसके बीच आप देखते हैं जो लाइन खींची हुई है उसे एल एलओसी कहते हैं। लेकिन याद रखिए पीओके वाला हिस्सा भी हमारा ही है, याद रखिए हम लोगों ने छोड़ा नहीं है उसे। अब आप देखिए अभी हमारे रक्षा किसने, हमारे विदेश मंत्री साहब ने कहा भी था कि वो जम्मू कश्मीर से 370 और 35 अब इतिहास हो चुका है। अब अगर अब शांति की बात करनी है, रिलेशन यानी कि संबंध सुधारने की बात करनी है, तो पीओके कैसे देंगे आप, उस पर बात कीजिए। ये आप देखेंगे आपका एडिटोरियल संपादकीय पार्ट है, इसे भी पढ़ लिया करिएगा। एक जनरल नॉलेज की जानकारी भी मिल जाती है और परीक्षा के लिए आप देखिए प्रीलिम्स के लिए, मुख्य परीक्षा के लिए, इंटरव्यू के लिए हर जगह आपको मदद पहुंचाती है आर्टिकल। और भी जो महत्वपूर्ण एडिटोरियल रहते हैं ना अन्य न्यूज़पेपरों के, उन्हें फेसबुक पेज पर डाल देता हूं, वहां से पढ़ लिया करिएगा। कारगर रहा मुस्लिम तुष्टीकरण का दाव। ये कहाँ की बात हो रही है? कर्नाटक की बात हो रही है। अभी चुनाव के रिजल्ट आए ना, और जिसमें आप देखिए कांग्रेस को भारी बहुमत मिला। तो कर्नाटक में चुनाव जीतने वाली कांग्रेस ने एक लंबी कसमकस के बाद राज्य में सत्ता को लेकर अंदरूनी खींचा खींचतान का समाधान निकाल लिया है और इसमें तय हुआ है कि सिद्धारमैया मुख्यमंत्री के रूप में फिर से कर्नाटक की कमान संभालेंगे। तो प्रदेश के कांग्रेस अध्यक्ष डी के शिवकुमार को फिलहाल उप मुख्यमंत्री पद और पार्टी की राज्य इकाई के कार्यता धर्ता की भूमिका से ही संतुष्ट रहना होगा। और इसमें कोई संदेह नहीं है कि निस्तेज पड़ी कांग्रेस को कर्नाटक के नतीजों से नए उत्साह से लवरेज लवरेज किया है और इससे कई राज्यों में चल रही आंतरिक खटपट से निपटने और भाजपा के विरुद्ध मोर्चे को कमान संभालने के मामले में कांग्रेस आलाकमान को नई ताकत मिली है। हालिया आप देखिए जनादेश की बात करें तो जीत के उत्साह में कांग्रेस यही दावा कर रही कि कर्नाटक की जनता ने भ्रष्ट सांप्रदायिक और आक्षम भाजपा को सत्ता से बाहर हटाकर सेकुलर ढांचे को बचाने हेतु तो उसके निर्णायक समर्थन दिया है। हालांकि यह विवेचना सत्य नहीं है। भाजपा का मत प्रतिशत करीब 36% के स्तर पर कायम है। फिर कांग्रेस को किस चमत्कार से 55 सीटों का लाभ मिल गया है? दरअसल कांग्रेस ने जनता दल सेकुलर यानी कि जीडीएस जेडीएस के जनाधार में सेंध लगाकर सत्ता की चाबी हासिल की है। क्या कर्नाटक में भ्रष्टाचार वाकई मुद्दा था? ऐसा लगता तो नहीं है। भाजपा नेताओं के अलावा कांग्रेसी शिवकुमार और सिद्धरमैया भी भ्रष्टाचार के आरोपों में घिरे हैं। और जहां शिवकुमार के विरुद्ध आय से अधिक संपत्ति का मामला चल रहा है, तो सिद्धारमैया के खिलाफ भी लोकायुक्त आयोग में आप देखते हैं कि 50 से अधिक मामले लंबित हैं। और जहां तक वादों की बात करें तो चुनावों में कांग्रेस के साथ भाजपा ने भी कई लोक लुभावन वादे किए थे। और भाजपा ने बीपीएल परिवारों को तीन मुफ्त मुफ्त गैस सिलेंडर, प्रतिदिन आधा लीटर दूध और 30 लाख महिलाओं को मुफ्त बस यात्रा की का वादा किया था। कांग्रेस ने 200 यूनिट मुफ्त बिजली, डिप्लोमा धारक स्नातक बेरोजगारों को मासिक पंद्रह सौ पंद्रह सौ से तीन हजार रुपये, परिवार की प्रत्येक महिला मुखिया को दो हजार रुपये प्रति माह और महिलाओं को निःशुल्क बस यात्रा आदि की घोषणा की थी। फिर कांग्रेस ने कैसे बाजी मारी है? तो वास्तव में कांग्रेस ने मजहबी पहचान और भावनात्मक सरोकारों को केंद्र में रखकर चुनाव लड़ा था। कर्नाटक की करीब 6.5 करोड़ जनसंख्या में मुसलमानों का लगभग बयासी लाख है। कितने मुसलमान? बयासी लाख है। कांग्रेस और जेडीएस को मुस्लिम मतदाताओं का औसतन बराबर समर्थन मिलता रहा है, किंतु इस चुनाव में दो तिहाई से अधिक मुस्लिम मतदाताओं ने कांग्रेस को एक मुफ्त समर्थन दिया है। भाजपा को किसी भी सूरत में पराजित करने हेतु मुस्लिम पूरी तरह से लामबंद थे और इसके कई कारण हो सकते हैं। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में चार प्रतिशत असंवैधानिक मुस्लिम आरक्षण को बहाल करने पर प्रतिबद्धता जताई थी और जिसे पूर्ववर्ती भाजपा सरकार ने निरस्त कर दिया था। कट्टरपंथी मुस्लिमों को लुभाने हेतु कांग्रेस अपनी सरकार में क्रूर आक्रांताओं टीपू सुल्तान का राजकीय जयंती मना मनाती थी और जिसे भाजपा ने अपने शासन में समाप्त कर दिया था। और जब चुनाव से डेढ़ वर्ष पहले हिजाब के नाम पर बहुल बहुलतावादी परिवेश को दूषित करने का प्रयास किया गया, तब भाजपा सरकार ने शैक्षणिक संस्थाओं में आदेश एकरूपता को अक्षुण्ण रखने हेतु वैसा ही आदेश पारित किया जैसा कि लगभग केरल की वामपंथी सरकार कर चुकी थी। इसके बावजूद कर्नाटक में भाजपा के इस कदम की को मुस्लिम विरोधी बताया गया। और जब 2022 में भाजपा सरकार ने छल बल से होने वाले जबरन मतांतरण के विरुद्ध विधानसभा में कानून पारित किया, तब कांग्रेस इसके विरुद्ध सदन में से वॉकआउट कर गई थी। और तत्काल तत्काल तीन तलाक की समाप्ति, अनुच्छेद 370 को हटाने, अयोध्या में राम मंदिर निर्माण और काशी मथुरा मामलों पर न्यायालयों में निष्पक्ष सुनवाई जैसे राष्ट्रीय घटनाक्रम ने भी कट्टरपंथी मुस्लिमों को भाजपा के विरुद्ध एकजुट करने में बड़ी भूमिका निभाई। और स्पष्ट है कि उनके लिए पिछले पाँच वर्षों का विकास, लोक लुभावन वादे और भ्रष्टाचार जैसे मुद्दे निरर्थक थे। और यह रोचक है कि 1938 की तीरपुर रिपोर्ट के बाद जिन विशेष विशेषणों, फांसीवाद, मुस्लिम विरोधी, गौरक्षा, जबरन हिंदी थोपने आदि का उपयोग करने करके जिहादियों, वामपंथियों ने तत्कालीन कांग्रेस को सांप्रदायिक घोषित किया था, अब वही जुमले वामपंथी जिहादी कुनबे के साथ कांग्रेस ने भाजपा के लिए इस्तेमाल किए। और कर्नाटक में कांग्रेसियों ने हिंदू समाज को क्षेत्रवाद, जातिवाद के नाम पर विभाजित करने का प्रपंच रचा और भाजपा को हिंदी भाषी और बाहरी पार्टी बताया। यह शैली कांग्रेस कांग्रेस द्वारा आउटसोर्स वामपंथी चिंतन के रूप की ही है और जिसका आप देखते हैं वैचारिक उद्देश्य भारत के टुकड़े टुकड़े करना है। और इस मानसिकता की झलक राहुल गांधी द्वारा गढ़े गए जितनी आबादी उतना हक जैसे विभाजनकारी नारे वाले पैंतरे में भी मिलती है। लगभग कांग्रेस का उद्देश्य समाज में व्याप्त समस्याओं का परिमार्जन नहीं, अपितु अपने राजनीतिक स्वार्थ की पूर्ति हेतु उन्हें सदैव जीवित रह जीवित रखना है। दूसरी चिंतन चिंतन से प्रेरित होकर ही कांग्रेस ने कर्नाटक में जिहादी संगठन पीएफआई के साथ बजरंग दल का पर भी प्रतिबंध लगाने का चुनावी वादा किया। वह भी तब जब भारत सरकार पहले ही पीएफआई पर प्रतिबंध लगा चुकी है। ऐसे में कांग्रेस का यह विमर्श उस फर्जी और मनगढ़ंत हिंदू भगवा आतंकवाद को पुनः स्थापित करने का प्रयास है, जिसे उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई बम धमाकों में सबसे पहले महाराष्ट्र के तत्कालीन कांग्रेसी मुख्यमंत्री शरद पवार, जो अब आप देखते हैं राकापा के मुखिया में एनसीपी के, ने आतंकियों की मजहबी पहचान से ध्यान भटकाने हेतु गढ़ा था। एक धमाका मस्जिद बंदर के पास भी हुआ था और इसमें लिट्टे का हाथ बताया गया था। और पवार की इस फर्जी सेकुलरवाद की परंपरा को और सापरिंग सरकार ने में गृह मंत्री रहे पी चिदम्बरम और सुशील कुमार शिंदे ने आगे बढ़ाया था। और कांग्रेस के दिग्गज नेताओं में एक दिग्विजय सिंह ने छब्बीस ग्यारह के मुंबई आतंकी हमले का आरोप राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर लगाकर पाकिस्तान को बेगुनाह ही बता दिया था। ऐसा ही षड्यंत्र अब बजरंग दल के खिलाफ रचा जा रहा है और इसके विरुद्ध सतर्क रहना अत्यंत आवश्यक है। ये लेखक है राज्यसभा के पूर्व सदस्य और वरिष्ठ स्तंभकार हैं बलबीर पुंज। अब आप देखिए इनके विचार हैं अपने। और नेताओं की आप सभी जानते हैं कि कोई भी पार्टी के नेता हो, अब नैतिकता की उम्मीद तो वैसे कि किसी भी से भी नहीं जा सकती है। अब आप लोग कहोगे कि ये बीजेपी की तरफ तो उनके नेता होंगे तो उन्हीं की तरफ लिखेंगे। मानव जीवन के लिए खतरा नहीं है एआई। एआई संसार को मनुष्य की प्राकृतिक बुद्धि की तरह ना समझ सकती है और ना ही ग्रहण कर सकती है। एक बात आप लोग भी जान लीजिए, जब कंप्यूटर भारत में आए तब भी ऐसा कहा जा रहा था कि रोजगार खत्म हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, मानव पर एक तरह से इंसानों पर एक खतरा मंडरा जाएगा। नहीं हुआ ना, उनका अपना अलग क्षेत्र है, इंसान का अलग क्षेत्र है। तो इसके एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कृत्रिम बुद्धिमत्ता के बारे में भी ऐसा ही कहा जा रहा है। तो पिछले दिनों चैट जीपीटी के जनक सैम ऑल्टमैन ने कहा है कि टेक कंपनियां जिस तरह एआई के प्रयोग को तेजी से बढ़ावा दे रही उससे दुनिया खतरे में पड़ सकती है और इसलिए सरकारों को इस पर नकेल कसनी होगी। यह स्वीकार करने में कोई संकोच नहीं है कि आज एआई की हर तरह चर्चा हो रही है, लेकिन उसके इसके बारे में लोगों की समझ काफ़ी कम है।
उन्हें लग रहा है कि भविष्य का संसार एआई ही चलाएगी। इस धारणा की पुष्टि में विशेष प्रकार की साहित्य, फिल्म और इंटरनेट मीडिया की भूमिका है। जैसे रोबोट का राज आ, आ जाएगा, कंप्यूटर सब नौकरी खा जाएगी, कुछ लोग मिलकर सब चीज़ों को नियंत्रित कर लेंगे, आदि इत्यादि। बहुत लोग यह भी मानते हैं कि एआई के चलते सरकारों की अपनी नागरिकों पर निगरानी बहुत बढ़ जाएगी या उससे भी बदतर बदतर हम बड़ी कंपनियों के पास दास बनते जाएंगे। हालांकि ये सभी धारणाएं पूर्णता या झूठी या झूठी नहीं है, किंतु क्या सच में क्या स्थिति स्थिति इतनी डरावनी है या फिर इस इंडस्ट्री से जुड़े कुछ लोग इसे इतना भयावह दिखा रहे हैं? जैसा होता है कि नई खोज के साथ उससे जुड़े लोग और कंपनियां उसके प्रभाव को कुछ बढ़ा चढ़ाकर ही बताती हैं या उनके हितों के संदर्भ में स्वाभाविक भी है। यह सच है कि आज के युग में एल्गो एल्गोरिथम में आधारित एआई युक्त मशीन जैसे चैट जीपीटी काफ़ी हद तक हमारे लिए निर्णय ले रहे हैं। हम टीवी पर क्या देखते हैं, दुकान से क्या खरीदते हैं, कैसा संगीत सुनते हैं आदि हमारी आदतों को समझकर इनसे जुड़े तमाम निर्णय अक्सर एल्गोरिदम आधारित तकनीक ले रही है और ये एल्गोरिदम हमारी जीवन को हमारे जीवन को धीरे धीरे बदल रहे हैं, लेकिन उसे पूरा पूरी तरह समझ पाना अभी संभव नहीं है। संभव है कि इन इनका प्रचलन बढ़ने के साथ साथ हमारी जागरूकता बढ़ेगी, तब ही यह तय होगा कि एआई नए युग का काला जादू है या एक ऐसी तकनीक जिसे अंततः हमें हम मनुष्य ही हाकेंगे। और एआई केवल तर्क पर काम कर सकती है, पर हम मनुष्य कहीं अधिक सूक्ष्म और जटिल जीव हैं। हम तर्क संगत भी हैं और जानबूझकर अतार्किक भी हैं। हमारे अंदर सुर भी है और असुर भी है। मानव विशेषताओं की कई परतें जैसे अंतर्ज्ञान, भावना, शरारत, पूर्वाग्रह, हठधर्मिता इत्यादि भी है। जबकि एआई युक्त मशीन के पास ये गुण नहीं है, वह केवल गणित, डाटा और तर्क पर ही आधारित है। एआई तकनीक हमेशा हमेशा स्थिर दुनिया के सिद्धांत पर काम कर सकती है। और आप देखेंगे अगर कोई भी समस्या जहां नियत परिभाषित है, नियम परिभाषित है, हालात स्थिर हैं और उनका हल निकालने के सिद्धांत सटीक हैं, तो एआई लाखों करोड़ों आंकड़ों का विश्लेषण चुटकी में कर किसी भी प्रज्ञावान समूह को परास्त कर देगी। लेकिन जीवन की सभी समस्याएं हर बार गणित में तो नहीं बदली जा सकती हैं। अधिकतर मुद्दों मुद्दों में अगर तर्क है तो कुतर्क भी है और वितर्क भी है, बेतुके लोग भी होते हैं और भावनाएं भी जुड़ जाती हैं। चूंकि वास्तविक जीवन हमेशा गणित की तरह चलता नहीं है, तो जैसे ही हम इस स्थिर दुनिया के सिद्धांत से थोड़ा सा हटें तब एआई भी डगमगा जाएगी। उदाहरण के लिए भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्नीस सौ बानवे में बिहार में एक रैली के दौरान कहा था कि कोई नहीं है रास्ता, अब खाना पड़ेगा पास्ता। इस वाक्य के जरिए अटल जी उस समय की राजनीतिक स्थिति और देश के सामने मौजूद चुनौतियों के स्पष्ट समाधान की कमी पर अपनी निराशा व्यक्त कर रहे थे और यह तब से भारत के में एक लोकप्रिय सांस्कृतिक संदर्भ बन गया है। और आप देखेंगे उन स्थितियों का वर्णन करने के लिए उपयोग किया जाता है जहां को कोई असहाय महसूस करता है।
और वास्तव में करोड़ों डाटा बिंदुओं को जोड़कर व्याकरण के नियमों के हिसाब से उत्तर जो कम, तो कंप्यूटर दे सकता है, पर वह स्वयं उस उत्तर को समझ नहीं सकता है। यानी कंप्यूटर कुल मिलाकर अत्यंत प्रभावशाली गणना मशीन है बस। एआई में करोड़ों कंप्यूटर के साथ आपकी आपकी पूछी समस्या का हल एकजुट होकर खोजने ही तो एक साथ टूट पड़ते हैं, हल निकाल भी लेते हैं, लेकिन उस हल की को समझने की क्षमता उनके पास नहीं है। मनुष्य ने पृथ्वी पर यूं ही राज स्थापित नहीं कर लिया है। शेष जीव जंतुओं की तुलना में सबसे अधिक और सबसे जल्दी मनुष्य ने ही सीखा और धीरे धीरे पृथ्वी होमोसेपियंस यानी कि मनुष्य के आधिपत्य में आ गई है। यकीन मानिए एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब यह जब हम यह देखकर समझ पाएंगे कि कौन सी चीज़ पूरी तरह कंप्यूटर के इस्तेमाल से बनी है और किसमें कंप्यूटर के इनपुट के साथ भी मैं प्रकृति से मिली मानव बुद्धि का भी योगदान है। एआई वहाँ काम करती है जहाँ नियम परिभाषित होते हैं और आप देखिए स्थिति स्थिति स्थिर होती है, वह संबद्धता और सहसंबद्धता द्वारा काम करती है। जैसे कि ऊपर पूछे गए प्रश्न में पास्ता और भारत के किसी जन नेता का कोई संबंध ही नहीं है, तो कंप्यूटर को इतनी समझ नहीं है कि वह कहे कि यह क्या बेतुके सवाल पूछ रहे हैं आप, और उसकी यह समझ, यह क्षमता नहीं है कि वह स्वयं समझकर समझ सके और उसका उत्तर असंगत, मूर्खतापूर्ण है या फिर हास्यास्पद है। यही समझने में योग्य पाठ तो सीख लिख सकती है, वीडियो बना सकती है, पेंट कर सकती है, सुझाव देने आदि में सक्षम हो सकती है, पर वह संसार को मनुष्य की प्राकृतिक बुद्धि की तरह ना समझ सकती है, ना अनुभव कर सकती है और ना ही ग्रहण कर सकती है। सामान्य ज्ञान चाहे अधिक हो, पर अंतर्ज्ञान, भावनात्मक बुद्धिमत्ता और प्रासंगिकता केवल मानव के पास ही है और रहेगी। तो जिस मानव की सूझबूझ से ही इस एआई को जन्म दिया, उसकी बुद्धि इस उत्पादित बुद्धि से सदैव दो पायदान आगे ही रहेगी। लेखक हैं भारतीय पुलिस सेवा के पूर्व अधिकारी भी हैं, इनके द्वारा ही आप देखेंगे सचिन श्रीधर के द्वारा आर्टिकल लिखा गया है। और एआई को लेकर बड़ी चिंता व्यक्त की जा रही है। हम लोग ऐसा नहीं कि आंखें बंद करके इसका उपयोग ना करें, फिर हम लोग बाकी दुनिया के से पीछे भी रह सकते हैं। ये सकारात्मक क्रोध, क्रोध को सदा एक दुर्गुण, विकार और स्वभाव की एक विकृति के रूप में देखा गया है। क्रोध में बुद्धि साथ छोड़ देती है और क्रोध उतरने के बाद पश्चाताप के सिवा कुछ नहीं बचता है। हालांकि कभी-कभी क्रोध निर्बलता का घोतक नहीं रहता है, अब तो यह कर्तव्य भी होता है। यदि आपके परिवार या राष्ट्र का अपमान होता है तो उस पर रोष प्रकट करना कर्तव्य की श्रेणी में आता है। अच्छा कॉलम लिखा जाता है, दिलचस्पी हो तो पढ़ सकते हैं आप लोग। रिकॉर्ड रक्षा उत्पादन, आप देखिए रक्षा उत्पादन में जो रक्षा उत्पादन में एक लाख मूल्य करोड़ रुपए के आंकड़े से अधिक रहना एक उपलब्धि मानी जा रही है, तो उसी के संदर्भ में लिखा जा रहा है।
छात्रवृत्ति योजना उत्तराखंड सरकार द्वारा सरकारी विद्यालयों में पढ़ रहे छठी से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति देने का निर्णय निश्चित रूप से सराहनीय है। इसके तहत उन्हें लगातार सात वर्षों तक छः सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये प्रति माह छात्रवृत्ति मिलेगी। और लेकिन इसके लिए विद्यार्थी का पात्र होना जरूरी है। पात्रता का निर्धारण छात्रवृत्ति परीक्षा के जरिए होगा। अच्छी बात है, आसानी से वो पढ़ सकेंगे, मदद मिल सकेगी। बृहस्पति नहीं, शनि के पास है सर्वाधिक चांद। ये शनि के पास आप देखिए कुल 145 चांद हो गए हैं, उपग्रह हो गए हैं, जो सबसे अधिक आपको देखने को मिलेंगे। पहले आप देखते हैं कि बृहस्पति के पास आप लोग पढ़ते थे, ठीक है, तो ये भी आप लोग देखते रहा करिए, पढ़ते रहा करिएगा। डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है इसमें। यहाँ भी छोटे छोटे कॉलम लिखे जाते हैं, इन्हें भी देख लिया करिएगा। बेहतर परिवहन परिवहन के साथ प्रदूषण नियंत्रण में सक्षम है। ये भविष्य में ग्रीन हाउस गैसों की चुनौती से निपटने और वाहनों से होने वाले प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्रालय द्वारा गठित एक पैनल ने सरकार को डीजल चलित वाहन बंद करने का सुझाव दिया है। और इस पैनल ने संस्तुति की है कि पर्यावरण संरक्षण के लिए 2027 तक देश में डीजल चलित वाहनों को पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया जाना चाहिए। और ऐसे में केंद्र सरकार यदि इस सुझाव को मान लेती है तो इससे होने वाला बदलाव देश के लिए तेल आयात की निर्भरता को कम करने का के प्रयासों को मजबूत करने के साथ ही वायु प्रदूषण के नियंत्रण में भी सहायक होगा। और आजकल आप देख रहे हैं कि ईवी इलेक्ट्रिक वाहनों पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, तो ये भी देख लिया करिएगा। दुरुस्त हो सार्वजनिक परिवहन की व्यवस्था, हमें कम तेल भी खरीदना पड़ेगा और आप देखेंगे हमें कम क्या वायु प्रदूषण भी कम होगा, प्रदूषण भी कम फैलेगा। खरी खरी टॉक्सिक ह्यूमन नेचर, ये आप देखिए एक तरह से तंज कसा जाता है, तंज की भाषा में लिखा जाता है। मुझे मुद्दों के अकाल में बाबा बजा गए हिंदू राष्ट्र की धुन। ये बिहार में आप देखते हैं कि जो धीरेन्द्र शास्त्री हैं, धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री, वो आप देखते हैं उनकी कथा चल रही थी ना, तो उसी के संदर्भ में बातें हो रही हैं। गिग अर्थव्यवस्था की त्रासदी, आज अधिकांश नए कार्य क्षेत्रों में गिग आर्थिकी को बढ़ावा दिया जा रहा है। ऐसे में एक विसंगति यह है कि इसने श्रमिकों को समुचित सामाजिक आर्थिक कल्याण से वंचित कर दिया है। हाल ही में ब्लिंकिट नाम की एक ई कॉमर्स कंपनी के डिलीवरी कामगारों ने एक दिन की हड़ताल की और यह कंपनी उपभोक्ताओं को उनकी किरा उनकी किराना आवश्यकताओं की आधे घंटे के अंदर करने का दावा करती है और उसने अपने डिलीवरी एजेंटों का मेहनताना आधा कर दिया था ना, तो उसी के संदर्भ में ये आप देखिए वैश्विक इलेक्ट्रॉनिक बाजार में 2026 तक भारत की हिस्सेदारी होगी 10 परसेंट। ये आप देखेंगे कि इलेक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी राज्य मंत्री राज राज राजीव चंद्रशेखर ने कहा है। ये सब बातें हो रही हैं। पुराने टैरिफ को लेकर नहीं चल रही कोई जांच, ये दूरसंचार नियामक ट्राई नियामक ट्राई ने कहा है। जापान में भी हो, हो, हो सकता है आपका शुरू हो सकता है यूपीआई से भुगतान। उनतालीस सौ से अधिक लोगों को काम पर रखा है कैंपबेल कह रहा है। एयर इंडिया और एयर इंडिया एक्सप्रेस ने एक साल पर आप देखिए 500 से अधिक से पायलटों और 2400 केबिन क्रू सहित उनतालीस सौ से अधिक लोगों को काम पर रखा है। 6000 और कर्मचारियों की छंटनी कर सकती Meta, internet media platform company है ना फेसबुक, उसी की बात हो रही है। केंद्र को सत्तासी हजार करोड़ देगा आरबीआई और केंद्रीय बैंक के निदेशक बोर्ड की बैठक में लिया गया फैसला। और देखिए 600 अरब डॉलर के करीब पहुंची विदेशी मुद्रा भंडार। सरप्लस फंड किसे कहते हैं? आरबीआई फंड बॉन्ड कारोबार और दूसरी निवेश विकल्पों से जो मुनाफा अर्जित करती है ना, उसे सरप्लस फंड कहा जाता है। कब कितना आप देखिए 2019 में आप देखेंगे एक लाख छिहत्तर हजार इक्यावन करोड़ दिए थे, 2021-22 में तीस हजार तीन सौ सात करोड़ रुपए दिए थे। सेबी में पंजीकृत विदेशी निवेशकों पर नहीं लगेगा एंजल टैक्स। ये आप लोग बताइएगा कि कब इसकी सेबी की स्थापना कब हुई थी, ये आप लोगों को बताना है। आयकर विभाग ने शुक्रवार को एंजल टैक्स से जुड़े प्रावधानों में संशोधन किया है। डेबिट क्रेडिट कार्ड से विदेश में सात लाख तक के खर्च पर नहीं टीडीएस या ट्रांजैक्शन एलआरएस के तहत दो दशमलव पाँच लाख डॉलर की अधिकतम सीमा से भी रखा गया मुक्त। होटल कारोबारी अब ले सकेंगे आजीवन फूड लाइसेंस। और छह होटल एंड रेस्टोरेंट एसोसिएशन के संरक्षक कमलजीत सिंह होरा ने बताया कि मान लीजिए आपको होटल के लिए फूड लाइसेंस मिला है और आप होम किचन या अन्य बहुत सी चीज़ें अपने कारोबार में जोड़ना चाहते हैं तो आपका नया लाइसेंस लेना होगा। ये गरीब देशों को बर्बादी के कगार पर ला रहा है चीन का लोन। ये आप देखते हैं कि आप देखेंगे चाइना का काम वैसा ही है जैसा एक समय आप देखते ही थे कैसा जो गांव की तरफ आप देखते हैं सेठ बिचौलिए होते थे ना, व्यापारी, जो आप देखते हैं कि किसान को ऋण उपलब्ध करवा देते हैं, लोन दे देते हैं और उस पर आप देखते हैं कि हाई ब्याज रख देते हैं। जब किसान उसके उनके ब्याज लोन में इतना फंसता जाता है कर्ज में कि एक समय उनके ब्याज चुकाने के लिए उन्हीं से लोन लेता है। और उसके बाद आप देखिए जो गहने होते हैं, जो खेती होती है किसानों की, वो हड़प ली जाती है। तो उसी तरह चाइना भी करता है। अब आप देखिए पाकिस्तान को इतना लोन दे दिया कि उसकी जनी जमीन हड़पने पर लग गया है और पाकिस्तान को कर्ज चुकाने के लिए उसी से कर्ज लेना पड़ रहा है।
तो ये हाल है, देख लीजिए। जेट इंजन के संयुक्त निर्माण को लेकर अमेरिका भारत की भी चर्चा हुई है। और अमेरिका में आर्ट ऑफ लिविंग के कार्यक्रम में डेढ़ लाख लोग भाग लेंगे। चीनी राष्ट्रपति ने मध्य एशिया के नेताओं के साथ बैठक भी कर रहे हैं। प्रशांत महासागर में भूकंप से वानुआतु पर तट पर सुनामी आप देखेंगे। भूकंप का मतलब होता है भूमि का कांपना, ठीक है। नौसेना ने हिंद महासागर में डूबी चीनी नौका का पता लगाया, भारतीय नौसेना ने। हिंद महासागर आप देखिए इस क्षेत्र की बात हो रही है, ये है हिंद महासागर। सऊदी अरब पहुंचे जल सिंह की, अरब जगत से मांगेंगे समर्थन, आप देखेंगे। बिस्कुट पानी लेकर इमरान के घर से निकली पुलिस, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री है ना। ग्रीन कार्ड के लिए भारतीयों की कतार की वजह कोटा सिस्टम, कहा इस स्थिति को संसद की कानून बनाकर बदल सकती है। सांसदों के समूह ने बच्चों की लंबी अवधि वीजा को लेकर पेश किया विधेयक। जो आप देखते हैं भारत समेत कई देशों के लोग अमेरिका जाते हैं ना, उसी संदर्भ की बात हो रही है। The Sunday Times rich list 2023 और अमीर अमीरियों की सूची में पिछड़े ब्रिटिश ब्रिटिश पीएम ऋषि सुनक। ये आप देखेंगे कि पिछले वर्ष ब्रिटेन के अमीरों की सूची में स्थान पाने वाले प्रधानमंत्री ऋषि सुनक, उनकी पत्नी अक्षता मूर्ति को करीब 20.1 करोड़ पाउंड का नुकसान हुआ है इसमें। और हिंदुजा इस वर्ष भी टॉप पर है, आप देखेंगे। हमले के बाद पहली बार नजर आई सलमान रुश्दी को मिला पेन अवार्ड। ये आप देखेंगे अभी इन पर क्या हुआ था, हमला भी हुआ था पिछले साल। म्यांमार में मोचा तूफान ने अब तक 145 लोगों की जान ली है। मोचा तूफान आया ना, उसी की बात हो रही है। चार्ल्स तृतीय और कैमिला को परोसा गया पंजाब के स्वाद वाला भारतीय व्यंजन, ब्रिटेन के महाराजा चार्ल्स तृतीय को। एक खेल का क्षेत्र है, आईपीएल आप देख रहे हो रहा है, 2008 से शुरू हुआ था, महिलाओं का 2023 से शुरू हुआ था। ये खत्म होने दीजिए, एक ओवरव्यू हम लोग ले लेंगे जरूर। यौन उत्पीड़न रोकथाम संबंधी नीति को एसजीएम में मंजूरी देगा बीसीसीआई। बीसीसीआई यानी कि board of control of India की बात हो रही फॉर क्रिकेट इन इंडिया की। इसकी स्थापना दिसंबर 1928 में हुई थी और मुंबई में हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। गुरजोत गनेमत को इटली में प्रशिक्षण की मंजूरी मिली। खेल मंत्रालय की मिशन ओलंपिक प्रकोष्ठ ने निशानेबाज है ये, आप देखें इन्हें मिली है। कंपाउंड तीरंदाज ओजस और ज्योति ने पदक पक्का किया। भारत की कंपाउंड तीरंदाजी टीम ने शुक्रवार को यहां फाइनल में जगह बनाकर विश्व कप के दूसरे चरण में पदक पक्का कर लिया है।
अंडर सत्रह फुटबॉल टीम दूसरा अभ्यास मैच खेलेगी। थाईलैंड में अगले महीने होने वाली एएफसी अंडर सत्रह एशियाई कप तैयारी के तहत आप देख रहे बात हो रही है। यूटीटी में आकर्षण का केंद्र होंगे शरद कमल कमल कादरी। ये शरद कमल जी सातियान और मनिका बत्रा जैसे भारतीय खिलाड़ी के अलावा नाइजीरिया के विश्व में बारहवें नंबर के अरुणा कादरी आगामी अल्टीमेट टेबल टेनिस में आकर्षण का केंद्र रहेंगे। ये आप देखिए, शाही अधिकारियों ने चयन को लेकर घुड़सवारों से की बात भारतीय खेल प्राधिकरण ने। और सेमीफाइनल में भिड़ेंगे मेदवेदेव और सित्सिपास। ये डैनिल मेदवेदेव ने क्ले कोर्ट पर अपने खेल में सुधार जारी रखते हुए इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में प्रवेश किया है, तो वहीं की बात हो रही है। ओलंपिक चैंपियन चोपड़ा की नजरें पावो नुर्मी खेलों में स्वर्ण पदक, ये नीरज किसकी चोपड़ा की बात हो रही है। लियोन मेसी के लिए हर कीमत देने को तैयार है अल हिलाल। अर्जेंटीना के स्टाइट स्ट्राइक स्ट्राइकर लियोन मेसी की बात हो रही है। अवसरों की राय ये भी देख लिया करिएगा। ऐप से एनडीए की तैयारी, अब तो आप देख रहे हैं कि आप घर बैठकर भी तैयारी कर सकते हैं अगर आपको सही दिशा मालूम है और आप लोगों को सही से मालूम है सब। सबसे पहले तो आप लोग देखिए सिलेबस डाउनलोड करके पैटर्न समझ के उसके सिलेबस की एक एक लाइन को, एक एक टॉपिक को कवर किया करिएगा, तभी आप बेहतर तैयारी कर पाएंगे इसमें, ठीक है। यहाँ भी पढ़ लिया करिएगा। या आप देखें परीक्षा के पॉइंट व्यू से भी महत्वपूर्ण पॉइंट मिल जाते हैं और जनरल नॉलेज के लिए भी है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट पर एवरेस्ट पर लहराया था भारत का तिरंगा। उन्नीस सौ पैंसठ में आज ही के दिन एवरेस्ट पर भारत का तिरंगा लहराया था। दो विफल अभियानों के बाद यह भारतीय सेना का तीसरा अभियान था। कैप्टन एम एस कोहली और आप देखेंगे अवतार सिंह सिंह चीमा समेत कुल नौ लोग इस मिशन का हिस्सा थे और इस अभियान की सफलता के साथ ही एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाला भारत चौथा देश बन गया था। ये माउंट एवरेस्ट आप देखते हैं कहाँ देखने को मिलेगी, विश्व की सबसे ऊंची चोटी है ना, नेपाल में देखने को मिलेगी। हबल टेलीस्कोप से ने पहली बार अंतरिक्ष की तस्वीरें पृथ्वी पर भेजी। नासा के हबल टेलीस्कोप ने उन्नीस सौ नब्बे में आज ही के दिन पहली बार अंतरिक्ष में खींची गई तस्वीरें पृथ्वी पर भेजी थी और इनमें पृथ्वी से आप देखेंगे बारह सौ साठ प्रकाश वर्ष दूर स्थित दो तारों की छवि दिखाई दिख रही थी। और श्रेष्ठ गुणवत्ता वाली जमीनी टेलीस्कोप की तुलना में हबल से खींची गई तस्वीरें पचास गुना तक ज़्यादा स्पष्ट और सटीक है।
हमारी अंतरिक्ष एजेंसी इसरो है, जिसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। बेंगलोर में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। नासा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है, इसकी, इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में आपको देखने को मिलेगा। 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी। सुमित्रानंदन पंत ने छायावाद को किया पुष्पित और पल्लवित। ये आप देखिए, हिंदी साहित्य में छायावाद को नई ऊंचाइयां देने वाली महा, महान कवि सुमित्रानंदन पंत का जन्म सन उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ में आज ही उत्तराखंड के अल्मोड़ा में जिले में हुआ था। और बचपन से ही कविताएं लिखने में रुचि लेने लगी थी। 1926 में पहला काव्य संकलन पल, पल्लव प्रकाशित हुआ और कविताओं में प्रकृति प्रेम की झलक के कारण इन्हें प्रकृति का कवि भी कहा जाता था। ग्राम्या, गुंजन, बूढ़ा चांद, युगांत, स्वर्ण किरण उनकी प्रमुख काव्य कृतियां हैं। उन्होंने दो दर्जन से अधिक पुस्तकें प्रकाशित कराई थी। 1961 में पद्म विभूषण से सम्मानित भी की गई थी और ये पद्म विभूषण आप देखिए उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुए थे। कालाजार का परजीवी कैसे फैलाता है रोग, खोज हुई हुई है इसकी। चंडीगढ़ स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ माइक्रोबियल टेक्नोलॉजी के शोधकर्ताओं के अध्ययन से टीका बनाने की राय हुई आसान। और आप देखेंगे कि विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग और विज्ञान वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने की है इसमें मदद। अनूठा तंत्र विकसित कर परजीवी लिम्फोनोड पर करता है इस तरह से हमला। और ये आप देखिए बालू मक्खी से फैलता है कालाजार। यहाँ भी प्रकोप है कालाजार बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, केरल, सिक्किम और बंगाल में आप देखेंगे आम है। और 1920 में उपेंद्रनाथ ब्रह्मचा ब्रह्मचारी ने यूरिया स्टिबामाइन की खोज की थी, जिसमें 90% से अधिक इलाज दर और न्यूनतम दुष्प्रभाव के साथ कालाबाजार के उपचार में क्रांति ला दी थी। लिम्फ नोड्स एक गोल बीन जैसे आकृति होती है जो वे गर्दन के चारों ओर और बाहों के नीचे जांघ और धड़ की क्रीज के बीच मौजूद होती है। ये नई नई खोजें होती रहती हैं, आप देखते हैं। ये आप देखेंगे चमकदार सफेद आंखों वाली शार्क की नई प्रजाति मिली है। ऑस्ट्रेलिया के गहरे पानी में कैट शार्क की एक नई प्रजाति आ प्रेस्टूरस ओबी ओबिको रूगाटस की खोज हुई है इसकी। और 2011 में एक शोध पत्र में पहली बार आया था इसका उल्लेख। दुनिया की तिरपन प्रतिशत सबसे बड़ी झीलों में तेजी से घट रहा है जल, एक अध्ययन में यह बताया गया है। ब्लू कलर की लिपस्टिक लगाकर रेड कारपेट पर पहुंची रौतेला उर्वशी रौतेला। ये कान फेस्टिवल फिल्म उत्सव 2023 हो रहा है ना, उसी में।
व्यायाम से कम हो सकता है पार्किंसन, पार्किंसन का खतरा, ये अनुसंधान में बताया जा रहा है। बिल्कुल सही बात है, आप देखिए, और व्यायाम तो हर हाल में करिए, हर जगह आप देखते हैं आपको मदद करते हैं। 3.8 करोड़ डॉलर में बिकी सबसे पुरानी हेब्रू बाइबल, ये न्यूयॉर्क में। ओल्ड इज गोल्ड की कहावत तो आपने सुनी होगी, उसी पर आप लोग इसे भी कर लीजिए। या आप देखें, सदियों तक लोगों की नज़र से ओझल रहने के बाद 1929 में कलेक्टर डेविड सोलोमन को यह प्रति मिली थी। स्विट्जरलैंड का भव्य ड्रोन शो, यूरोपीय देश स्विट्जरलैंड के जेनेवा शहर में 4 दिवसीय एक समारोह के अंतर्गत drone night time light show हुआ है और इसने, इसने लेक जेनेवा के ऊपर आप देखिए रंगीन रोशनी के साथ 1350 से अधिक समन्वित ड्रोनों का के प्रदर्शन से अद्भुत छटा बिखेरी है। देख लीजिए, ये मूवियों से जुड़ी हुई खबरें हैं, पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं और छोड़ना है तो छोड़ सकते हैं आप लोग। और इस तरह से आप देखेंगे कि आज के न्यूज़पेपर की कहानी खत्म होती है। आप पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है।